चीन के खिलाफ पूरे देश में लगातार आक्रोश बढ़ रहा है। अब राज्य स्तर पर भी कार्रवाई शुरू हो गई है। उत्तर प्रदेश सरकार ने चीनी मोबाइल ऐप पर प्रतिबंध लगा दिया है। ऐसे बावन मोबाइल ऐप पर उत्तर प्रदेश सरकार ने पाबंदी लगा दी है। तो राज्य सरकार के स्तर पर भी चीन के खिलाफ फैसले लिए जाने लगे हैं। उत्तर प्रदेश सरकार ने चाइनीज मोबाइल ऐप कंपनियों पर रोक लगा दी है, इन पर पाबंदी लगा दी है। बावन ऐसे मोबाइल ऐप के यूज को आप प्रतिबंध लगाया गया उन पर। तो राज्य स्तर पर कार्रवाई में सबसे पहले आ, उत्तर प्रदेश आ गया है। हाँ, हाँ। मोबाइल ऐप्स जो चाइना कंपनियों के मोबाइल ऐप्स हैं उन पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। उत्तर प्रदेश में बावन ऐसी मोबाइल कंपनियों के ऐप्स के यूज पर, उसको प्रयोग पर उन पर प्रतिबंध लगाया गया है। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने बड़ी कार्रवाई की है चाइनीज मोबाइल कंपनी के ऐप के खिलाफ। ऐसे बावन ऐप पर रोक लगा दी है और अब राज्य सरकार के बड़े अधिकारियों, गृह मंत्रालय के चर्चा के बाद बावन मोबाइल ऐप पर रोक लगा दी है। तो चीन की चीन के खिलाफ उत्तर प्रदेश सरकार ने कड़ा कदम उठाया है और राज्य स्तर पर भी अब कार्रवाई चीन के खिलाफ शुरू हो गई है। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता आकाश शेखर शर्मा हमसे जुड़ गए हैं। आकाश जी, उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य स्तर पर मेरे को लगता है चीन के खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई सबसे पहले उत्तर प्रदेश की तरफ से सामने आई है। चीनी मोबाइल कंपनियों के ऐप पर प्रतिबंध लगाया गया है। आकाश।
देखिए देवेंद्र, सबसे बड़ी चीज ये है कि आई जी एस टी एफ अमिताभ यश ने ये एस टी एफ कर्मचारियों को आदेश दिए हैं कि जितने भी कर्मचारी और अधिकारी हैं वो खासतौर पे सबसे पहले जो चाइनीज ऐप है उसको जो है अपने जो एप्लीकेशंस हैं उनको जो है अपने मोबाइल से जो है तत्काल हटा दें। और खासतौर पे एच एम ओ ने भी ऐप का ना प्रयोग करने की सलाह दी थी। टिकटॉक जैसे टिकटॉक की अगर बात करें, we go की बात करें, बीगो की बात करें, वीचैट की बात करें, इस तरह तकरीबन बावन ऐसे ऐप हैं चाइनीज जिनको हटाने के लिए जो है आई जी एस टी एफ ने निर्देश दिए हैं अपने कर्मचारियों को। और उनसे ये भी आग्रह किया है कि वो अपने परिवार के लोगों से भी जो है इन सारे ऐपों को हटाने के लिए कहें। जी
आकाश, ये तो राज्य स्तर पर कार्रवाई हुई है, लेकिन हम देख रहे हैं पूरे देश में अलग अलग राज्यों में, दिल्ली की बात करें, हरियाणा की और राज्य सरकारों की बात करें, अलग अलग प्रदेशों में जो आम लोग हैं, जो व्यापारी संगठन है, सामाजिक संगठन है, वो भी चाइनीज प्रोडक्ट्स के खिलाफ एक पूरी मुहिम छेड़ दी है। पुतले फूके जा रहे हैं, चाइना चीन मुर्दाबाद के नारे लगाए जा रहे हैं। तो क्या व्यक्तिगत तौर पर या व्यापारिक और सामाजिक संगठन भी आगे आए हैं चीन के खिलाफ उत्तर प्रदेश में?
देखिए, व्यापारिक संगठनों की अगर बात करें तो अभी वो Corona Virus को लेकर के ही उसमें जो है अपनी स्थितियां सुधार नहीं पाए हैं, तो ऐसे मामले को लेकर के अभी उनकी तरफ से कोई भी बयान नहीं आया है। लेकिन एक जब से चाइना में जो अपने जवान शहीद हुए हैं उनके बाद में ये जरूर कहीं ना कहीं एक सोशल मीडिया पे जो है ये देखा जा रहा है टर्म की जो है जो लोग हैं वो पूरी तरीके से चाइनीज ऐप को अपने मोबाइलों से तत्काल हटाने का आग्रह एक दूसरे से करते हुए नजर आ रहा है। कुल मिलाकर के अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से अभी ऐसा कोई निर्णय नहीं लिया गया है। ये जो निर्णय भी लिया गया है वो आई जी एस टी एफ के द्वारा उनके अधीनस्थ कर्मचारियों के लिए ये निर्णय में कहा गया है कि वो अपने मोबाइल से और अपने परिवार के मोबाइल से जो है चाइनीज ऐप हटाने की बात करें। जी।
तो आकाश, जब पाकिस्तान की बात आती थी पूरा देश पाकिस्तान के खिलाफ खड़ा हो जाता था, तो अब चाइना ने जो ये एग्रेशन दिखाया है, जो एक तरह से धोखा दिया है एक बार फिर भारत को, तो चीन के मामले में भी पूरा देश एकजुट नजर आ रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आकाश आपका।